हेलो फ्रेंड्स, आज एक बार फिर मैं Aashish K. Jha आपके सामने एक बहुत ही यू नो इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर के आया हूँ जो मेरे दिल के बहुत करीब है। ओके फ्रेंड्स, हमारी ज़िंदगी जो है ना, इस ज़िंदगी को जीने के बहुत सारे अच्छे अच्छे तरीके लोगों ने बताए हैं। ओके, बट बहुत कम ऐसी फिलोसफीज हैं जो होलिस्टिकली लाइफ को कवर कर पाती हैं। मेरी ज़िंदगी में Network Marketing का एक अहम रोल है, आप सब जानते भी हैं, कई लोग मुझसे जुड़े हुए हैं। Okay, but Network Marketing Business जो है ना, वो मेरी लाइफ के लिए क्यों इतना अहम है और क्यों मैंने इस रास्ते को चुना, जबकि रास्ता आसान नहीं है फ्रेंड्स। बहुत सारी मुश्किलें भी आती हैं और बहुत सारे विरोध का भी सामना करना पड़ता है, बट क्यों इस रास्ते को चुना, इस कारण को आज मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं। ओके, और इसका कारण जो है फ्रेंड्स, वो बेसिकली इस बात से जुड़ा हुआ है कि हमारी जिंदगी का जो यू नो कंप्लीट स्पैन है, उस स्पैन में हमें करना क्या चाहिए। ओके, तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारी लाइफ जो है ना, उस लाइफ को आप ऐसा समझो कि हमारी जिंदगी सौ रुपए का एक नोट है। ओके, हंड्रेड रुपीज, जिसमें आप दस दस या बीस बीस रुपए के टुकड़े पकड़ लो। अब लाइफ एक हंड्रेड रुपीज का अगर नोट है तो उसमें से आप समझो कि चूंकि आज के रेट में लाइफ एक्सपेक्टेंसी लोगों की अराउंड एट्टी एटी फाइव की ही है, तो समझिए कि बीस रुपए तो या अट्ठारह रुपए या पंद्रह रुपए जो भी आप पकड़ना चाहते हैं वो तो जीएसटी में ही कट गया। यानी कि हमारी जिंदगी के पंद्रह या बीस साल जो हैं वो हेल्थ रीजंस की वजह से कह लीजिए, पोल्यूशन कह लीजिए, कह लीजिए आप पॉपुलेशन कह लीजिए, या कह लीजिए हमारी अपनी खुद की जो आदतें होती हैं उनकी वजह से एक certain quantum of life span हमारा अपने आप ही कट जाता है। अस्सी, बिरासी, पिचासी की जो हमारी लाइफ स्टाइल होती है। ओके, तो लेट्स टेक एटी ईयर्स जो हमारे पास बच करके आते हैं, हमारे पास जो जिंदगी हम जी सकते हैं अस्सी साल। इस अस्सी साल में जो पहला दस रुपए है, यानी कि पहले दस साल, ये तो अबोध अवस्था में निकल जाते हैं, यानी माँ की गोद में ही निकल जाते हैं। तो first ten years we have to basically gain the consciousness कि हम लोग हैं कौन, क्या कर सकते हैं। पहले दस साल माँ की गोद में निकल जाते हैं, कंफर्ट में निकल जाते हैं। उसके अगले दस साल जो है, या अगला दस रुपए अगर आप कहें, उसको हमने खर्च करते हैं सरस्वती को अर्जित करने के लिए, यानी कि अपनी शिक्षा दीक्षा करने के लिए। यानी दस वर्ष से लेकर के बीस वर्ष तक की आयु तक में हम लोग ये काम करते हैं कि हम लोग अपनी पढ़ाई लिखाई से बेसिकली फ्री होना चाहते हैं। ओके, आप सोचो कितनी भी पढ़ाई लिखाई हो, आदमी एक स्टेज तक करके फ्री हो जाता है, राइट। बीस साल तक, पच्चीस साल तक, तीस साल तक, बहुत एक्सट्रीम हुआ तो पैंतीस साल तक, उससे अधिक नहीं करता है। यानी सरस्वती से एक टाइम के बाद आदमी फ्री हो जाता है। ओके, इसके बाद 20 से लेके जो 30 साल का फ़ेज़ होता है, उसमें आदमी को अपने करियर को एस्टेब्लिश कर लेना चाहिए, राइट? अपना करियर ढूंढ लेना चाहिए। जिस भी चीज़ में कंपटीशन में या जिस भी पोस्ट you know job में या जिस भी करियर में जाना चाहते हैं, 20 से लेकर 30 साल में एस्टेब्लिश होना चाहिए। मैक्सिमम करियर्स के अंदर में इसी फ़ेज़ के अंदर में एंट्री होती है। बहुत कम ऐसे करियर्स होते हैं जहाँ पे इसके बाद में एंट्री होती है, ओके? तो 20 से 30 साल में एस्टेब्लिश होना चाहिए, करियर एंड गृहस्थी एस्टेब्लिश होना चाहिए, राइट? तो बेसिकली 30 सालों में आदमी ने अपने करियर, गृहस्थी, शादी ब्याह करके एस्टेब्लिश कर लेना चाहिए, इससे फ्री हो जाना चाहिए। और 30 से लेकर 40 साल में क्या करना चाहिए, किस चीज़ से फ्री होना चाहिए? 30 से लेकर 40 साल में हमें चाहिए कि हम लक्ष्मी से फ्री हो जाएँ, हम पैसे कमाने की कवायद से फ्री हो जाएँ, ओके? जिस तरीके से पढ़ाई लिखाई की प्रोसेस को आप कंप्लीट कर लेते हो, घर गृहस्थी के प्रोसेस को कंप्लीट कर लेते हो, एस्टैब्लिश हो जाते हो, करियर में घुसने के प्रोसेस को कंप्लीट कर लेते हो, वैसे ही 30 से लेकर 40 में हमें अपने you know finances को भी कंप्लीट कर लेना चाहिए। अगर 40 के बियॉन्ड अपने फाइनेंसेस के लिए हम वरी कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं हम ज़िंदगी में लेट हैं, ओके? क्योंकि 40 के बाद फिर हमारे पास सिर्फ़ 40 रुपए बचे खर्च करने के लिए। तो जिस ज़िंदगी के मकसद को पूरा करने आए थे, उस ज़िंदगी को एस्टैब्लिश करने में ही हमारे 40 रुपए खर्च हो गए। तो बचे हुए 40 रुपए को तो ठीक से कम से कम खर्च करेंगे। तो by forty we have to be free from education, from finances, from you know household जो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं, इन सब चीज़ों से हमें प्राइमरीली फ्री होना चाहिए। जो भी केयर टेकिंग के बराबर इन्वॉल्वमेंट वो होना चाहिए। उसके बाद 40 से लेकर 60 साल तक का जो फ़ेज़ है, जो अगले 20 रुपए है ना, वो अपनी ज़िंदगी का, लाइफ का ट्रू पर्पस फाइंड करने के लिए, और इस पर्पस को जो हमें पाथ फाइंडर या हमारे गुरु या मेंटोर जो भी कह लीजिए, उनको ढूँढने बिताना चाहिए। Somebody is going to help us find the true purpose of our life. हर एक व्यक्ति का अपना सेल्वेशन है फ्रेंड्स, हर व्यक्ति की अपनी दिशा है, उसके जो दिशा निर्देशक हैं उनकी तलाश और उस दिशा की तलाश कि हमें एक्चुअली पहुँचना कहाँ है। और जब तक आप बाकी चीजों से फ्री नहीं होंगे तो अपनी लाइफ का ट्रू पर्पस आप ढूंढ नहीं पाएँगे, राइट? और इसके अलावा जो अगले 20 साल में आपने पर्पस ढूंढ लिया तो उसके साथ में उस पर्पस के ऊपर वर्क करना और उसके अगले साल में उस पर्पस को प्राप्त करके लोगों तक में उस मैसेज को पहुंचाना, यानी 60 से लेकर 20 साल तक में इस काम को करना। फ्रेंड्स, ये एक फुल फ्लेजेड बैलेंस्ड लाइफ का पिक्चर मैंने आपके सामने रखा। अब आपसे प्रश्न बहुत सिंपल है फ्रेंड्स कि आप अपनी जिंदगी के कौन से फ़ेज़ में हैं और आप जिस फ़ेज़ में हैं, क्या आपने चीजों से फ्रीडम प्राप्त कर लिया है? अगर प्राप्त नहीं किया है फ्रीडम, तो फ्री होने के लिए क्या तरीका है? दोस्तों, बहुत सारे ऐसे बिजनेसेस हैं जिसके अंदर में आप पैसा बहुत कमाते हैं लेकिन फ्रीडम नहीं मिल पाती है। अगर किसी बहुत बड़े कॉर्पोरेट मल्टीनेशनल के भी आप मालिक हैं, ओके, तो बहुत कम ऐसे केसेस हैं जहाँ पर फ्रीडम मिल पाती है, क्योंकि हमेशा अक्सर आदमी को इन्वॉल्व होना ही पड़ जाता है और वो जो रेस होती है ना, उस रेस से आदमी बाहर निकल नहीं पाता है। तो I am an advocate of not being wealthy, I am an advocate of being financially free.
कि आपके पास इतना पैसा आता रहे और इतने पीसफुली वो पैसा आता रहे कि आप उससे फ्री हो सके। दोस्तों, आज मैं बहुत आराम से एक वर्किंग डे के अंदर में कह लीजिए अपने you know एक एंजॉय करने के लिए एक ट्रिप पर हूँ बैठा हुआ, बिना किसी से कोई परमिशन लिए हुए, किसी को मेरे को जवाब नहीं देना, किसी बॉस को मुझे कुछ कहना नहीं है और मुझे इस बात की चिंता नहीं करनी कि पैसे कहाँ से आएँगे और क्या होगा। क्यों? इसका कारण यही है दोस्तों, क्योंकि मैंने एक ऐसा रास्ता चुना जो कहने के लिए लोगों द्वारा बहुत you know question रास्ता होता है, लेकिन इसके अंदर में बहुत बड़ी सच्चाई है। इसके अंदर में मैं कहता हूँ चौबीस carat you know pure gold है जो आपको हेल्प कर सकता है। अगर आपने ठीक से दो से पाँच साल बढ़िया से मेहनत कर दिया एक Network Marketing Business को बिल्ड करने के लिए और उसमें भी अगर अच्छी कंपनी को चुन के आपने इस बिजनेस को किया, तो आप आर्थिक रूप से इतने ज्यादा एम्पावर्ड हो सकते हैं और आपके पास एक ऐसा you know continuous flow of cash flow आ सकता है अगर आपका बिजनेस नेटवर्क solid है तो। बहुत लोग बिजनेस नेटवर्क को बिल्ड करते हैं, गलत तरीके से बिल्ड करते हैं, लेकिन अगर आपने सही तरीके से बिल्ड किया तो आपके पास एक बहुत बढ़िया कैश फ्लो आ सकता है जो कंटिन्यूअस हो सकता है, जो आपकी फैमिली को और आपको दोनों को सिक्योर कर सकता है और साथ में आपको वो फ्रीडम दे सकता है, वो ब्रीदर दे सकता है that you can focus on the higher nuances, the better aspects of life जो आपका पैशन कॉन्स्टिट्यूट करते हैं। Profession is not the goal of life. Unfortunately profession is not the goal of life. Profession is only for livelihood. जिंदगी को चलाने का ईंधन है प्रोफेशन। ईंधन गाड़ी का लक्ष्य नहीं होता है, गाड़ी का लक्ष्य मंजिल पे पहुँचना होता है। आपके जीवन का मंजिल क्या है? बहुत सारे लोगों को देखता हूँ कि आईआईटी को गोल बनाते हैं, आईएएस को गोल बनाते हैं, तो बढ़िया जॉब मिल जाए इसको गोल बनाते हैं। ये सब तो साधन है ना, साध्य नहीं है। आपके जीवन का जो साध्य है उसको समझने के लिए आपका फ्री होना बहुत जरूरी है। अगर आप रात दिन सिर्फ इन्वॉल्व ही रहेंगे चीजों में और ऑक्यूपाइड ही रहेंगे तो आप फ्री नहीं हो पाएँगे। बहुत पहले हम लोगों ने you know पढ़ा भी था और वेदों में भी लिखा हुआ है, ज्ञान आपको मुक्त कराएगा। Education will set you free. जबकि मैक्सिमम टाइम हम लोग जो पढ़ाई पढ़ते हैं, पढ़ाई पढ़ने के बाद में हम लोग you know डिग्रियाँ हासिल करके या डिप्लोमा हासिल करके अल्टीमेटली ऑक्यूपेशन ढूँढने लगते हैं। तो ऑक्यूपेशन तो फ्री का उल्टा वर्ड हुआ। अगर आपको फ्री होना है तो ऑक्यूपेशन से तो आपको you know हटना होगा। ऑक्यूपेशन से हटना ही आपको फ्रीडम दे सकता है और ऑक्यूपेशन से हटने के लिए, फ्रीडम लेने के लिए आपको आपके व्यक्तिगत परफॉर्मेंस को किसी और सिस्टम के परफॉर्मेंस से रिप्लेस करना पड़ेगा। जैसे अभी मैं यहाँ पर बैठा हूँ, यहाँ पर रोशनी है, ओके। अगर ये रोशनी किसी सिस्टम से ऑन है तो मुझे फिजिकली वर्क नहीं करना पड़ रहा इस रोशनी के लिए। लेकिन अगर इस रोशनी के लिए मुझे फिजिकली वर्क करना पड़ता, मुझे मशाल लेके खड़ा रहना पड़ता, तो मेरे लिए एक बहुत स्ट्रेनुअस जॉब होता और मैं आपसे इस you know video में बात नहीं कर पाता। You have to understand that you have to replace your physical performance with a system performance. Network marketing और कुछ नहीं करता है। Network Marketing एक नेटवर्क रूपी सिस्टम खड़ा कर देता है आपके लिए, जो आपके कैश फ्लो के लिए परफॉर्म करता है, ठीक वैसे ही जैसे आप अपनी जॉब या प्रोफेशन में परफॉर्म करते हैं।
हाँ, जब तक आप बढ़िया से परफॉर्म नहीं करेंगे तब तक आपको जॉब में भी सैलरी नहीं आएगी या दिक्कत होगी। अगर आप बढ़िया से परफॉर्म नहीं करेंगे तो आपको प्रोफेशन में भी दिक्कत होगी। उसी प्रकार से अगर आपका नेटवर्क बढ़िया से परफॉर्म नहीं करेगा आपको दिक्कत आ सकती है। जिस प्रकार से अपने जॉब में या प्रोफेशन में अपने आप को, अपने क्रेडेंशियल्स को और अपनी स्किल्स को आप बिल्ड करते हैं, वैसे ही नेटवर्क में सर्टेन you know parameters होते हैं, इसको आप बिल्ड करते हैं। कोर पैरामीटर्स होते हैं, इसको आप बिल्ड करते हैं और उन पैरामीटर्स की वजह से आपका नेटवर्क solid होता है। फ्रेंड्स, पिछले छह सालों से मैं, मेरी फैमिली टोटली फाइनेंशियली सिक्योर्ड और फ्री इसलिए हैं क्योंकि हमने सही पैरामीटर से बिजनेस को बिल्ड किया। हमने बड़े बड़े झंझावात देखे, इस बीच में हमने बहुत सारे फाइनेंशियल you know क्या कहते हैं, बड़े बड़े झंडे भी खड़े किए। ओके, हमने अपनी शादी करी, इसी बीच में हमने अपना जॉब को क्विट किया, हमने अपना बिजनेस, ट्रेडिशनल बिजनेस भी चालू किया, हमने अपना you know अपनी गाड़ियां भी खरीदी, हमने अपना घर भी you know properties के साथ भी lot of things we did friends. और ये सारी चीजें तो अपने Network Marketing Business की वजह से ही कर पाए। क्यों? क्योंकि हमारा बिजनेस sustainable और solid है। मैं आप लोगों को एक हिदायत और देना चाहता हूं फ्रेंड्स कि जब तक आपका नेटवर्क रूपी बिजनेस या एसेट खड़ा नहीं हो जाए तब तक फ्रेंड्स अपनी जॉब के साथ बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज मत करिएगा, अपने प्रोफेशन के साथ बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज मत कीजिएगा। और यदि आपका प्रोफेशन आपका पैशन है तब तो अपने प्रोफेशन को, अपने पैशन को लाइफ लॉन्ग कंटिन्यू कीजिए। इनफैक्ट Network Marketing आपको फ्यूल देगा कि आप इस पैशन को और अच्छे से और बड़े स्केल पर खड़ा कर सकते हैं। जैसे मेरा पैशन है स्टेज, लोगों से बात करना, या let's say कह दीजिए लाइफ कोचिंग करना। मैंने भी सर्टिफाइड लाइफ कोचिंग भी कर लिया है। I am you know International Coaching Federation certified ACC level life coach also friends. मेरा पैशन है लोगों की जिंदगी में उनको मदद करना, उनके साथ बातें करना, उनकी बातों को सुनना, और अगर उनके हो सके तो उनके लिए एक लाइफ एनहेंसर का रोल प्ले करना, ये मेरा पैशन है। बट इस चीज को पूरा करने के लिए जो मुझे फ्रीडम चाहिए, जो मुझे उस चीज के लिए जरूरत है, जिस बैंडविड्थ की, इन टर्म्स ऑफ ट्रैवल कह लीजिए, इन टर्म्स ऑफ टाइम कह लीजिए, in terms of you know the opportunity to meet new people, वो मुझे कहाँ से बैंडविड्थ मिलता है? जब तक मैं अपने माइंड को इस बात से फ्री ना रखूं कि भाई मेरे बिल्स कौन पे करेगा, जब तक मैं माइंड को इस बात से फ्री ना रखूं कि भाई मैं ट्रैवल करूंगा तो मेरा खर्चा कौन उठाएगा, तब तक मैं कैसे अपने पैशन के पीछे में निश्चिंत होकर निकल सकता हूं? तो किसी व्यक्ति की चिंता करने के लिए या किसी प्रोजेक्ट की चिंता करने के लिए आपका एक लेवल पे निश्चिंत होना बहुत जरूरी है। और वो निश्चिंतता तभी आती है जब आपके पास में सिक्योर्ड रूप से फाइनेंसेस आ रहे हैं। और सिक्योर्ड रूप से फाइनेंसेस किसी भी बढ़िया किताब को उठा के पढ़ लीजिए, फाइनेंशियल किताब को, एसेट से ही आ सकता है। 21वीं सदी में दुनिया का सबसे नंबर वन एसेट जो है वो है आपका नेटवर्क। इसी नेटवर्क रूपी सिद्धांत के ऊपर में फेसबुक हो, व्हाट्सएप हो, लिंक्डइन हो, सभी आधारित है। सबने प्रूव कर दिया कि नेटवर्क बड़ा बनाएंगे तो नेटवर्थ बड़ा बन जाएगा। बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां लेकर के कंपनियां पीछे हो गई और सिर्फ नेटवर्क बना करके ये सारे जो tech you know you know entrepreneurs हैं ये बड़े हो गए। इसी बात को हमें भी समझना है कि दुनिया में चीजों का तो फ्लो होता ही रहेगा, प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज तो बिकते ही रहेंगे, लेकिन वो प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज जिसके चैनल से बिकेंगे वो व्यक्ति ही अमीर बन जाएगा। अगर उसी प्रकार से आपके चैनल से बिकेंगे तो आप अमीर बन जाएंगे। आप चैनल बनाने के बहुत सारे तरीके हैं, आप दुकानें खड़ी कर दो, आप बड़े बड़े वेयर हाउसेस खड़े कर दो, आप बड़े बड़े you know websites खड़े कर दो, या आप बड़ा नेटवर्क खड़ा कर दो।
नेटवर्क खड़ा करना एक सहज प्रक्रिया है। हम लोग रोज लोगों से बातचीत करते ही रहते हैं। आप चाहें या ना चाहें, आपकी उंगलियाँ ऑटोमेटिकली सोशल मीडिया पे चली ही जाती हैं। तो जब सोशल मीडिया पे आप चले ही जाते हैं तो क्यों ना उसी को अपने वेपन के रूप में इस्तेमाल कर लिया जाए, उसी को अपने लिए प्रोडक्टिवली इस्तेमाल कर लिया जाए। जैसे इंटरनेट इंटरनेट पे आप टाइम वेस्ट भी कर सकते हैं और इंटरनेट पर आप अपने आप को प्रोडक्टिव भी बना सकते हैं। तो उसी प्रकार से सोशल मीडिया को या फिर अपने नेटवर्क पे आप हो सके अपनी सारी एनर्जी को वेस्ट भी कर दे। मैं कई सारे फ्रेंड्स को देखता हूँ जो अपनी पूरी एनर्जी फ्रेंड्स के साथ में वेस्ट करते हैं। इधर उधर की बातें करके तरह तरह की you know मसलों के पीछे पड़ के और उनकी लाइफ बर्बाद हो जाती है। They are not satisfied. लेकिन अगर वही लोग लाइफ एनहेंसर का रोल प्ले करें और एक दूसरे के नेटवर्क में पॉजिटिव रोल इन्फ्लुएंस प्ले करें, अच्छे प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज को डिस्कस करें, कंक्लूजन पर पहुंचे कि भाई this is what is important for us और एक दूसरे को सहयोग करें अपने लिए बेस्ट फॉर्मूले ढूँढने में, तो सोचिए कितने बड़े लाइफ एनहेंसर का रोल प्ले कर दिया। Network Marketing एक बहुत ही सच्चा, सीधा हेल्प करने का बिजनेस है फ्रेंड। अच्छे इंटेंशन से अगर आप आते हैं ना, तो इससे अच्छा दुनिया में कोई बिजनेस नहीं। बट गलत इंटेंशन अगर कोई आते हैं तो फिर बहुत सारी चीजों को खराब भी कर देते हैं। मैं स्वीकार करता हूँ कि बहुत सारे लोगों ने लालच के मारे Network Marketing में बहुत सारे लोगों के साथ में गलत इंफॉर्मेशन को सर्कुलेट किया, जिसकी वजह से लोग नाराज भी हुए। I I I accept this and apologize on behalf of all those people who have made a mistake. But इस इंडस्ट्री ने बहुत सारे लोगों को होप भी दिया है। इस इंडस्ट्री ने बहुत सारे अच्छे स्पीकर्स खड़े किए हैं, अच्छे लीडर्स खड़े किए हैं। आज हमारे देश में अगर किसी चीज की कमी है फ्रेंड्स, तो लीडरशिप की कमी है, और अगर लीडर्स हैं भी तो उनके रिकग्निशन की कमी है। हमारे देश में बिजनेस लीडर्स का आगे आना बहुत जरूरी है। इकोनॉमिक फ्रंट पे लीडर्स का खड़ा होना बहुत जरूरी है, जो खुद को एम्पावर करके, दूसरों को होप दे करके, उनको इंस्पायर करके, उनके साथ टाइम दे करके उनको एम्पावर करते हैं। फ्रेंड्स, जब मैं नौकरी में था तब भी पैसा कमाता था, लेकिन तब मैं पैसा सिर्फ अपने लिए कमाता था, मैं किसी को एम्पावर नहीं करता था। मैं कभी इस तरह का वीडियो नहीं बनाता कि किसी की सहायता हो सके कि आप कैसे चीजों कर सकते हैं। ओके, मैंने Network Marketing में आने के बाद में क्या सीखा कि मैं अपनी इनकम से ज्यादा दूसरे की इनकम के लिए चिंतित हो जाता हूँ, और इसमें मुझे मजा भी बहुत आता है, क्योंकि बचपन से ही सीखा था कि भाई कहते हैं ना कि आत्मनो मोक्षार्थं जगत हिताय च, ये फिलॉसफी को मैंने शुरू से अपने पिताजी के मुँह से सुना था कि अपने मोक्ष के लिए और जगत के हित के लिए ही आदमी को जो भी हो प्रयत्न और जतन करना चाहिए। तो हमारा सैल्वेशन जिस भी चीज में हो, हमारे पैशन से होता है, हमारे स्पिरिचुअल you know finding से होता है, और इसके अलावा दुनिया का हित, दुनिया का हित कैसे कर सकते हैं, दो ही फॉर्मूले हैं, एक हेल्थ, एक वेल्थ। इसके अलावा जो उनके साथ में जो समस्याएँ हैं उनके साथ में आप समय दे सकते हैं। इस, इस फॉर्मूले के थ्रू, इस Network Marketing प्लेटफॉर्म के थ्रू फ्रेंड्स, हमने कितने सारे लोगों से मुलाकात की, आप लोगों से कनेक्ट कर पाए, कितने लोगों की जिंदगी में अगर थोड़ा भी बदलाव कर पाए, दिल से इच्छा हो। ये प्लेटफॉर्म फ्रेंड्स एक जेन्युइन प्लेटफॉर्म है, इसको अगर आप तरीके से यूज करते हैं तो आप सच में बहुत सारे लोगों की जिंदगी में एक होप, एक लैंप लाइटर का काम कर सकते हैं, एक ध्रुव तारे का काम कर सकते हैं। There is a big responsibility that lies on our shoulders to communicate the right thing. Network Marketing में दो चीजें कभी नहीं करना है, एक शो ऑफ नहीं करना है, मेरे पास कितनी बड़ी गाड़ी है, कितना बड़ा घर है, कितना बड़ा बंगलो है, ये सब कभी शो ऑफ नहीं करना है। मैंने जॉब को जल्दी क्विट कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, डोंट डू इट.
Not needed. अगर आपके पास कुछ अच्छी चीज होगी, हीरे की चमक लोग अपने आप देख लेते हैं। शो ऑफ कभी मत कीजिए, बिकॉज शो ऑफ से रॉन्ग एक्सपेक्टेशंस बिल्ड हो जाते हैं दूसरों के भी और आपके भी। ये गलती कभी मत कीजिए। और दूसरी गलती कभी मत कीजिए, वो ये है कि अगर कोई व्यक्ति आपके साथ में इस चीज के पॉजिटिवली ना लें तो उनके साथ झगड़ा लड़ाई मत कीजिए या उनके साथ में कभी वाद विवाद मत कीजिए, क्योंकि उनका जो एक्सपीरियंस है ना, वो अपने एक्सपीरियंस से आपसे बात कर रहे हैं। ओके, तो उनके एक्सपीरियंस को आप रिस्पेक्ट कीजिए। आप समझिए, जब हम लोग भारत पाकिस्तान के बॉर्डर पे खड़े होते हैं तो बॉर्डर के उस तरफ जो व्यक्ति खड़ा होता है उसको आप गलत दिखाई देते हैं। छोड़िए बॉर्डर, मैं कहता हूँ क्रिकेट मैच में खड़े होते हैं, भाई मुंबई इंडियंस है और कोलकाता नाइट राइडर्स है, तो जो कोलकाता नाइट राइडर्स के सपोर्टर हैं उनको मुंबई इंडियंस गलत दिखाई दे रही है और मुंबई इंडियंस के सपोर्टर को कोलकाता नाइट राइडर्स गलत दिखाई दे रही है। आप दोनों में से सही कौन गलत कौन, इसका फैसला कोई नहीं कर सकता है। उसी प्रकार से जिस व्यक्ति को आपका बिजनेस मॉडल सही नहीं दिखाई देता है उसको भी रिस्पेक्ट कीजिए, और जिस व्यक्ति को आपका बिजनेस मॉडल सही दिखाई देता है उसको भी रिस्पेक्ट कीजिए। आपका इंटेंशन तो गलत नहीं ना है, आप सबको रिस्पेक्ट कीजिए। अगला इंसान आपका क्रिटिक होकर भी आपको रिस्पेक्ट करेगा। That is very important. Okay, everybody should not subscribe to the same philosophy, because अगर सब लोग एक ही फिलोसफी को सब्सक्राइब करेंगे तो क्रिएटिविटी मर जाएगी। इस दुनिया में सब लोग Network Marketing कर लेंगे तो उसके बाद बाकी प्रोफेशन खत्म हो जाएँगे, और बाकी प्रोफेशन खत्म हो जाएँगे तो आपका ही काम मुश्किल हो जाएगा। सोचिए, सारे डॉक्टर्स अगर एमवे के डायमंड बन गए और उन्होंने छोड़ दिया अपने प्रोफेशन को तो क्या होगा? तो हमारा इलाज करने के लिए फिर कोई नहीं मिलेगा। इसीलिए it is okay if some people don't subscribe to your philosophy, that is completely okay. But if somebody is looking for an opportunity, अगर कोई जेन्युइन लोगों की हेल्प करना चाहता है तो हम लोग हमेशा हाथ आगे बढ़ाते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपके आसपास कोई Network Marketing का इंडिविजुअल है जो फाइट कर रहा है, एफर्ट कर रहा है बढ़ने के लिए, एंटरप्रेन्योर बनना चाहता है, अपने पैरों पे खड़ा होना चाहता है, उसके ड्रीम्स हैं, तो बस एक गलती मत कीजिए, उसको हतोत्साहित मत कीजिए। आप बोलिए कि तुम सही से करो चीजों को, आप उसको फीडबैक दीजिए, पर उसको निराश मत कीजिए, हतोत्साहित मत कीजिए। क्या पता आपके बीच में कोई भविष्य का अंबानी, अदानी, यू नो, कोई मित्तल या कोई बंसल छुपा हो, पॉसिबल है ना? तो friends, this is my message to all of us, and I really believe that hope is still alive in this world. Positive brand ambassadors, Network Marketing के जो रियल हीरोज होते हैं वो इस दुनिया को पॉजिटिव तरीके से बदल रहे हैं और वो हर संभव कोशिश कर रहे हैं कि अपने आसपास के लोगों को इंस्पायर कर सकें, होप दे सकें that if we can do it, you can do it. Thank you and God bless.